नमस्कार मैं उप्रिया आज है 9 जुलाई खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर 106 SI और कॉंस्टिबल के पदों पर भरती के लिए नोटिफिकेशन हुआ जारी जमीन की मापी में अब नहीं कर सकेंगे हेर फेर बिहार टेलेट के लिए नामांकित अभिर्थियों को रजिस्ट्रेशन का मिला एक और मौका पंटा मेट्रो रेल कॉर्परेशन ने शुरू की लोगो डिजाइन की प्रतियों गिता इस तारीक से पहले आधार काट को करवाले पैन से लिंक अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और वस्तार से 106 SI और कॉंस्टिबल की पदो पर भरती के लिए नोटिफिकेशन हुआ जारी बिहार पुलस ने स्पोर्ट्स कोटे के तहट सब इंस्पेक्टर और कॉंस्टिबल के पदो पर भरती के लिए नोटिफिकेशन जारी की है जिसके तहट कुल मिलाकर 106 रिख्तियां अधिस उचित की गई है जिन में से 85 रिख्तियां कॉंस्टिबल के लिए है और 21 SI पद के लिए है च्वैनेत उमिद्वारों को लेवल 3 के तहट 21,700 रुपे से लेकर 79,100 रुपे के मासिक वेतन पर नौकरी पर रखा जाएगा आवेदन जमा करने की प्रक्रिया 10 जुलाई से शुडू की जाएगी जो की 9 अगस्त 2021 तक जारी रहेगी जिसके बाद इच्छोक और योग्य उमिद्वार बिहार पुलिस की आधिकारिक वेबसाइट बिहारपुलिस.bih.nic.in पर ज़आ कर आवेदन भर सकते हैं इन पदों के लिए सक्षनिक योगिता की बात करें तो सब इंस्पेक्टर उमिद्वार के पास किसी मानेता प्राप्त केंद्रियर राजविश्विद्याले से एक राजवेशन की डिग्री होना चुहिए जबकि कॉंस्टिबल पद के लिए उमिद्वार के पास 10 प्लस 2 पास होना अनिवार है जमीन की मापी में अब नहीं कर सकेंगे हेर फेर बिहार में जमीन के सबसे ज़ादा विवादित मामले है ऐसे में अब भिहार सरकार जमीन के मामलों को सुलजाने में लगा हुआ है आपको बता दे प्रदेश में चकबंदी से लेकर जमीन की मापी का कारे तेजी से किया जा रहा है ऐसे में अब जो खबर सामने आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि जमीन की मापी के दौरान कर्मशारी को जमीन मालिक को उसका सरकारी नक्षा भी दिखाना होगा लहाजा अमीन अब जमीन मापी में गरबड़ी कर विवाद पैदा नहीं कर पाएंगे ये भी कहा गया है कि मापी के लिए उन्हें हर हाल में सरकारी नक्षा ले कर जाना होगा सरकार की तरफ से ये भी बताया जा रहा है कि ओन्लाइन आविदन लेकर जमीन के नक्षे की होम डिलिवरी भी जल्द ही लागू होगी विभाग के मंतरी हर सब्ता पांच दिन लोगों से मिलकर उनकी समस्या सुनेंगे बिहार डियलेट के लिए नामांकित अभियर्थियों को रजिस्ट्रेशन का मिला एक और मौका परिक्षा समीती ने डियलेट प्रसेक्षन सतर दोहजार बीस वाईस में नामांकित अभियर्थियों के रजिस्ट्रेशन को लेकर जयानकारी साजा की है इसके साथ ही वो अभिर्थियों के रेजिस्ट्रेशन फॉर्म में त्रुटी सुधार भी दिनांग 14-7-2021 से लेकर 20-7-2021 तक करना सुनिशुद करेंगे यदि रेजिस्ट्रेशन करने के साथ शुल्क जमान नहीं हो पाया तो भी शुल्क भुगतान इस अबधी के दौरान और दिनांग 14-20 जून से 20 जून तक कर सकते हैं गयर मानेता वाले राजनेतिक दलो पर इलेक्शन कमिशन की अब है नजर बीते दन बिहार के सभी निबंदित गयर मानेता प्राप्त राजनेतिक दलो से भारत निर्वाचुन आयोग ने ओडिट की रिपोर्ट की मांग की है जिसको लेकर निर्वाचर विभाग के सेयुक्त मुख्य निर्वाचुन पदादिकारी मितलेश कुमार साहु नहीं निर पिर आयकार विवर्णी दाखला करने के लिए विस्तारी तारीक तक जमा किया जाना है पंचाय चनाव में कोविट प्रोटोकॉल का होगा सकती से पालन क्याबनेट विस्तार के साथ यह पंचाय चनाव की तयारिया तेज हो गई है जिसके तहती EVM से लेकर कम्यूनिकेशन तक का प्लान बन कर तयार हो गया है कोरोना के कारण हर स्तर पर अभी से ही तयारिया शिरो हो गई है पंचायतों में राजनेतिक सरगर्मिया तेज हो गई है ऐसे में राजनेर वाचन आयो के सामने पंचाय चनाव को समय पर कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करवाते हुए आयो जित करवाना अभी भी चनावती बनी हुई है इवियम की विबस्ता से लेकर मेंटेनिंस तक का जिम्मा दिया जा रहा है कोविड मानकों का पालन कराने को लेकर भी विशेश तयारिया की जा रही है जिलो में कोश्रांग का गठन करके कर्मचारियों की तैनाती की योजना पर काम किया जा रहा है गेल इंडिया लिमिटेड ने निकाली 220 सरकारी नौकरियां गेल कंपनी में नौकरी की तलाश में बैठे युमाव के लिए एहम सुश्णा भारत के सारवजनिक छेतर के महारतन कंपनी गेल इंडिया लिमिटेड ने विभन ने विभागों में कुल 220 सरकारी नौकरियों पर भरती के लिए विज्या पंच जारी किया है जुसके तेहर कंपनी ने मेकैनिकल, मार्केटिंग, HR, सिविल, विधी, राजभाशा, आधी विभागों में मैनेजर, सीनियर, इंजीनियर, सीनियर, आफिसर और आफिसर के लहेगी पटना मेट्रो रेल कॉर्परेशन ने शुरू की लोगो डिजाइन की प्रतियोगिता, पटना मेट्रो रेल कॉर्परेशन ने पटना मेट्रो का आकरशक लोगो बनाने के लिए लोगो डिजाइन प्रतियोगिता की शुरवात की है, पटना मेट्रो रेल कॉर्पर क्रांतिकारी बदलाव को भी प्रदर्शित करे जो इसके बाद अब जिन का लोगो बहतर होगा उन्हें आकरशक पुरसकार दिये जाएंगे प्रथम विजेता को पुरसकार स्वरू 50,000, दोत्य विजेता को 25,000 और त्रित्य विजेता को 11,000 रोपे दिये जाएंगे जिसके तेहती आगामी 27 जुलाई तक mail.pmrcl at the rate gmail.com पर लोगो भेज कर कोई भी व्यक्ति इस प्रतियोगिता में भाग ले सकते हैं आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे अनामिका की अनामिका का जन बिहार के मुझफर पुर जिले में हुआ था अनामिका हिंदी की कवितरी हैं अनामिका ने अब तक कई कविताओं का संग्रह किया है जुसमें तहत गलत पते की चिठी बीजाक्षर अनुष्टुप समय के शहर में खुर्दुरी हथेलिया दूब धान नामक कविताएं लिखी हैं बिहार राजु महिला आयोग में अध्यक्ष पत पर न्यूखती के लिए हाई कोट सक्त बिहार राजु महिला आयोग के अध्यक्ष के रिक्त पत पर न्यूखती के लिए बीते दिन पटना हाई कोट की तरफ से जन्हित याचु का दायर की गई है ग्याथो बहुत सारी महिलाएं थाना जाकर श्रिकायत नहीं करना चाहती थी तो ऐसी स्थिती में आयो की स्वैम संग्यान लेते वे जाँच और कारवाई करती थी लेकिन अभी बहुत सारे मामले सुनवाई के लिए लंबित है लेकिन पीडित लड़की या महिलाएं अभी न तेश्प्रताप यादव ने अपना नया फूलों की अगरबत्ती का बिजनेस शुरू किया है इसका ब्रांड नेम एल आर है वैसे तो इसे लॉंगेस्ट और रिचर कहा जा रहा है लेकिन तेश्प्रताप यादव के समर्थकों ने इसे लालू राबरी अगरबत्ती का ना अलग जिलो के लिए अलर्ड जारी करता रहता है इसक्रम में मौसम विभाग ने बीते दिन एक बार फिर से बिहार के आठ जिलो के लिए अलर्ड जारी किया है जिसकी तहट मौसम विज्यान केंदर पटना ने कैमूर, रोहतास और अंगाबाद, पश्रुम चंपारन, सारन पटना, भोजपुर और अर्वल के लिए अलर्ड जारी किया है, इसमें कहा गया है कि मेग गर्जन और वज्रुपात के साथ बारिश होने की संभावना है, इसको देखते वे मौसम विभाग ने लोगों से आगरे किया है कि विसतर्क और साफधान रहे, आपको बता दे कि विहार में दक्षिन पश्रिम मौन्सून की सकरियता भी लगातार देखने को मिल रही है, राज्य के अधिकान श्यवभागों में आंशिक बादल चाहे रहे है, एक बार फिर से विहार वासी गंगा की लहरों का देदार कर सकेंगे, कोरोना के मामलों में आई गिरावट के स विहार राजी परिटन विकास निगम की तरफ से मवी कोटले विहार को खोल दिया गया है। जदियू के राश्ट्री अध्यक्ष पद पर रसीपी सिंग के ही बने रहने के मिले संकेत जदियू के राश्ट्री अध्यक्ष राश्ट्री अध्यक्ष की कुरसी अब किसी और के हाथ में जाएगी लेकिन इसको लेकर अब जद्यू के प्रदेश अधहक्ष उमेश कुश्वाहा ने साफ कर दिया है कि जद्यू में राष्च्ट्री अध्हक्ष पद के लिए कोई वेकिंसी नहीं है RCP सिंग ही जद्यू के राष्ट्री अधहक्ष बनी रहेंगे इस बावत उन्हा ने कहा है कि अगले तीन सालों तक के लिए वो रास्ट्रिय अध्यक्ष हैं हमारे यहां रास्ट्रिय अध्यक्ष के पद पर कोई वेकेंसी नहीं है विहार संस्कृत सिक्षा बोट की माध्यमा के लिए शिरू हुई फॉर्म भरने की प्रक्रिया विहार के संस्कृत विध्याले से पढ़ने वाले विध्यार्थी माध्यमा वार्षिक परिक्षा 2022 में शामिल होने के लिए परिक्षा से रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने की प्रक्रिया बीते दिन से शिरू हो गई है जो की एक सितंबर तक जारी देने वाली है इसको लेकर बिहार संस्कृत सिक्षा बोट पटना ने पहले ही अधिसूच रा जारी कर दी है ध्यान रहे बाश्रिक माध्यमा परिक्षा 2022 में शामिल होने वाले अभिहर्थियों को अब आधार कार्ट देने होंगे इस वर्ष से इसे अनिवारे किया गया है बताया जाता है कि काफी संख्या में चात्रों के जनल तारीक और अन्य चीजों में गलतिया रह जाती थी इसको देखते वे आधार कार्ट को अनिवारे बनाए गया है बिहार में मिले COVID-19 के सौ से ज्यादा मामले स्वास्तव भाग की तरफ से मिली जानकारी के नुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिला कर 115 मामलों की पुष्टी हुई है जिसकी बाद बिहार में आक्टिव मरीजों की संख्या 1140 पर पहुँच गई है इसके साथ ही अगर हम प्रभावे जिलो की बात करें तो अररिया में साथ, अर्वल में एक, औरंगाबाद में चार, बेकुसराय में दो, भागलपुर में छे, भोजपुर में चार, दर्भंगा में पांच, इस्ट चंपारन में तीन, गया में एक, गोपाल गंज में दो, जहानबाद में एक, कटिहार में छे, किशनगंज में एक ग्यारा, मधवणी में छे, मधपुरा में एक, मुझफरपुर में पांच, मुंगेर में एक, नालंदा में तीन, नवादा में तीन, पट्टा में पंदरह, पुर्णिया में पांच, रोहतास में एक, सहरसा में चा 480 सांपल की जाच की गई, वहीं 105 मरीज ठीक होकर घर वापस लोटे हैं। इसी को ध्यान में रखते वे उच्चिस्तर से प्राप्त निर्देश के आलोक में अन्य फसलों के साथ-साथ गन्य की फसल की छती का आकलन भी क्रिशे विभाग के द्वारा करने का देश जारी किया गया है। इसी कड़ी में भारत को एक और वाक्सीन की खेप मिलने वाली है। इसी का देश का विकास हो और देश विकास की रास्ते पर आगे बढ़े। चुराग पास वाले नितीश कुमार को फिर लिया आडे हाथ। जुस तरह से चीजे सामने आई है उससे ऐसा लगता है कि नितीश कुमार ने मुझे मंत्री ना बनने देने के लिए अपनी ही पार्टी के नेताओं खास कर राजीव रंजन और फ्ललन सिंग की कुरबानी दी है। सुशीर मोधी के मंत्री नहीं बनने पर भाई विरेंदर ने का सातंच। सुशीर मोधी हर बात के लिए लालुयादव को जिम्यदार बताते हैं। उन्हें एक मच्छर भी काट ले तो लालुयादव का ही नाम लेते हैं। इस बार वो कहीं ये भी ना करने लगे कि लालुयादव ने ही दिल्ली में बैटकर मंत्रीयों की लिस्ट में से मेरा नाम कटवा दिया है। शत्रुग नसना ने दिल्लिप कुमार को भारत रत्रन नहीं दिये जाने पर उठाया सवाल। इस तारिक से पहले आधार कार्ट को करवाले पैन से लिंक, आधार कार्ट को पैन कार्ट से लिंक करवाना अनिवारे हैं। नंबर को पैन यानि की स्थाई खाता नंबर या फिर पर्मानिट अकाउंट नंबर से लिंक करवा सकते हैं। आजाद हिंद फॉच का नेत्रत वस्वी कार किया था। भारत की प्रथम पंच वर्षिय योजना 1951 से 56 की शिरवात 1951 में हुई थी। भारत द्वारा पाक सीमा पर दो चौक या स्थापित करने की घोशना 2001 में आज़ी के दिन हुई थी। भारती अमूल के अमेरिकी विज्ञानिक हिमांचो जैनको ग्लास साइंस के शेत्र में ध्यातत्व कारेहेतू आटो स्टॉक रीसर्च पुरसकार 2007 में प्रदान किया गया था। सुनील गवासकर ने पांच टेस्ट माच की सीरीज में पांच शटक लगाने वाले खिलारी का नाम बताया है। जिसके तहट उन्होंने रोहित शर्मा का नाम लिया है और कहा है कि सलामी बल्यबाज रोहित शर्मा 2019 वर्ल्ड कप के प्रदर्शन को इंगलान के साथ होने वाली आगामी पांच पांचों की टेस्स सीरीज में एक बार फिर से दोहरा सकते हैं। आपको बताते हैं रोहित ने इंगलान में खेले गए 2019 वर्ल्ड कप में पांच शर्मा लगाये थे और वो वर्ल्ड कप के किसी एक एडिशन में पांच शर्मा लगाने वाले दुनिया के पहले वलेबाज बने थे। रोहित ने 2019 वर्ल्ड कप में 647 रन बनाये थे। गवासकर को उमीद है कि रोहित वाइट बॉल के अपने प्रदर्शन को एक बार फिर से रेड बॉल क्रिकेट में भी दोहरा सकते हैं। इसके लावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं। आपका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहें। आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चले बढ़तें आपके सवाल की और आपके आसपास के केंद्रों पर टीका करंग का काम सही धंक से चल रहा है या नहीं। अपने करके ज़रूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेटे रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना भूलें। धनिवार।